दंदो चालू राखवानों अमारो इरादो छे एटले आपणे जारे एनी हिसाबी नहोंदो जोईशू त्यारे आ बीजी शरत नी कोई हिसाबी असर क्या काउंटिंग इफेक जोवा नहीं मड़े पण आ इरादो अथवा जारे खरिती कम्पनी वेचाती कम्पने नो धंदो कम्पनी आजे वेचाती कम्पनी छे एक कम्पनी ना ओच्छा मा ओच्छा नेव टका एटले मूड किम्मत ना अधारे मूड किम्मत ना शेर धारन करता शेरोल्डरों जोडान पछी खरिती कम्पनी ना इक्विटी शेरोल्डरों बनता हो वाजुए आखी विगा तो वेचाती कंपनी ना नेव टका के तेथी वधू शेर धारण करना रहो अथवा शेर ओल्डरो आ जोडान नी प्रक्रियाने मन्जूरी आपी होई आपेली बात आम थवाना कारणे वेचाती कंपनीना कंपनीना शेर ओल्डरो पोता ना शेर ना अवेजनी अंदर खरिती कंपनीना शेर वेचाती कम्पनीना जेछे ए आ योजनाने समर्थन आपेछे तथा अवेजमा खरिती कम्पनीना इक्विटी शेर मेडवानी मन्जूरी पण आपेछे अने एना अनुसंधाने तेओ खरिती कम्पनीना इक्विटी शेरोलरो बन्चे अईया एक वात नानी महत्वनी एछे के वाट अबाउट दी रिमेनिंग 10 परसेंट बाकी ना दस्ट रकानूसू तो ज्यारे आ जोडार नी योजना नक्की करवा मावी होई तियारे जे वेचाती कम्पनी ना शेरोडरो आ योजना ने समर्थन आपता ना होई एमने वड़तर के विरिते अपफू ए जोडार ना भा तरीके नक्की करवा मावी होई ने प्रमाणे एमने वड़तर आपफू आमा आउशे बीजो महत्वनों मुद्धो ए छे क्यारे वेचाती कम्पनी ना शेरोडरो नी सामे खरिती कम्पनी पोताना जारे एक्विटी शेर आपे त्यारे एनो एक अवेज नो अथवा स्वैप रेश्यो नक्की करे चाने स्वैप रेश्यो के वाई मानों के वेचाती कम्पनी ना त्रण एक्विटी शेर ना बढ़ला माँ खरिती कम्पनी ना बेएक्विटी शेर तो आने स्वैप रेश्यो के वाई याथवा अवेज माँ पनो रेश्यो के वाई गुणो तर के वाई पण जे शेर उल्डर पासे त्राण शेर होई एने वेचाती कम्पनीना त्राण शेर होई एने खरित्ती कम्पनीना बेक्विटी शेर मड़े फाइन पण कोई शेर उल्डर पासे चार शेर होई तो एने त्राण नी सामे बे शेर मड़े अने एक जे शेर बाकी रहो एनी सामे ने अपुर्णांक मा शेर मिड़वानों अधिकारूपो थाई पण आप जानो छो कि कोई पन कंपनी अपुर्णांक मा शेर बाहर पाड़ी शक्ती नथी तो एवा जे अपुर्णांक मा शेर मलता होई एवा शेर नी रकम अथवा एना मार्केट प्राइस ना धरे के एनी किम्मत नक्की करवानू जे मिकानिजम आ जोडाण मा दर्शावा मा आवियू होई शरत ना भाग तरीके एनू पालन करीने खरिती कम्पनी एटली रकम अवेज मा रोक कर तरीके आपशे जे आपड़े आगण लिटरोन समझवाना छिए तो आतरीजी शरत वेचाती कम्पनी ना उचा मा उचा नेव टका के ते थी वदू शेर होल्डरों जोडाण पछी खरिती कम्पनी ना इक्विटी शेर होल्डरों बनता होवा जोईए चौथी शरत छे दा कंसिडरेशन तो दा रांस्परर कम्पनी मस्ट वेचाती कम्पनी ना इक्विटी शेर होल्डरों ने अपुरुनांक मा शेर बड़ता होई तो अपुरुनांक मा शेर आपी शकाई नही ए संजोगो नी अंदर जेटला कूल अपुरुनांक मा शेर आपवाना होई ए अपुरुनांक शेर ने भिगा करवा मा आवे एटले ए पुरुनांक शेर बने अने जो डाणना भाग स्वरुपे शेर नी जे किम्मत दक्की करवा मा आवी होई एटली रकम खरिती कम्पनी वेचाती कम्पनी ने रो ने एट पार अथवा तमाम एक्विटी शेरोडरों ने एक सर्खा भागे अवेज प्राप्त थाई शके तो ही या बैबाबतों महत वनी छे के खरिती कंपनी वीचाती कंपनी ने अवेज मां पोताना एक्विटी शेर साब से अने जो पूरणांक मां शेर अप्वान आउता ह तो तेटला पूर्ती रोकड आपती होवी जुए पांच मी शरत चे ट्रांसपरी कंपनी चांट में एक एनी चेंज इन देवान जवाबदारी स्विकारी चे एपाई की कोई पन मिलकत के कोई पन देवानी किम्मत मां जो डाण पछी ए कोई पन प्रकार नो फेरफार करी शके नही फरीवार खरिती कंपनी वेचाती कंपनी नी जे कोई मिलकतो अने देवानों स्विकार करे होई एनो एनी किम्मत मा जो डाण पछी कोई पन प्रकार नो फेरफार करी शके नही जो ए फेरफार करे तो आ शरत न कम्पनी है कोई जुदू हिसा भी धोरण अपनावी होए अथवा कोई यहनी पोता नी हिसा भी पॉलिसी अलग होए अने वेचाती कम्पनी नी हिसा भी पॉलिसी अलग होए तो वेचाती कम्पनी है जे पोता नी चोपडा नी अंदर अथवा बैलेंस शिट नी अंदर जे मिल पुरुट्टीज जारे बनने कंपनियों अलग-अलग प्रकारनी इसवी नीती अपना भी होई ते अरे खरिति कंपनी खाली फक्ट हिसाबी पॉलिसी उनिफोर्म करवा पूरुतीज जरूरीयाद जिटलीज रकम थी अन जरूरीयाद जितलीज मिलकत के देवानी अंदर रकम मां फेरफार करी शक्ये छे एक्सेप्ट टु एंस्योर युनिफार्मिटी ओफ अकाउंटिंग पॉलिसी बानों के एक सरस उदार लेए आपड़े के खरित्ती कंपनी सिदिलिडी नी पद्दती ये घसारों गणे छे औने वेचाती कंपनी घटती जती बाकी नी पद्दती घसारों गणे छे ए संजोगूनी अंदर वेचाती कंपनी ए घटती जती बाकी नों उप्योग करियो छे औने त्यार पचीप घसारा बात किम्मत याणे पोताना हिसा भी चौपड़ाओमा दर्शावी छे आप जानों छो के बनने पद्दती नी अंदर घसार नी रकम अवे वेचाती कंपनी नी मिलकत जो खरिती कंपनी स्विकारीले तो ज्यारती मिलकत खरिदी छे त्यारती खरिती कंपनी सिधेलीडी नी पद्दती नों उप्योग करे छे तो ए प्रमाने जेटलों घसारों था ए नों से औने त्यार पची मिलकत नी जे किम्मत रहती अशे पोता ना चौपडा मा दर्शाव से अईयां हेतु ए छे के हिसाबी सुसंगत ताहरे इतला माटे ज आटलो चेंज अलाव करवा मा आभियो छे तो आप पांच मी शरत छे ट्रांसपरी कंपनी कांट में कैनी चेंज इद बुक्स पांच मी शरत पन काई एवी जवात आपणने रजू करे जे खरित ती कंपनी वेचाती कंपनी नी स्विकारेल बिलकतो के देवानी चौपडा कीमत मा कुई पन फेरफार न करी शके आज ए पांच मी शरत छे एनी पन जोडान नी प्रक्रिया धर्म्याण के संयोजन के समाविष्णी प्रक्रिया दर्म्यान कोई हिसा भी नहों न थी एटले जो आप पांचे पांच शरत नो जो डिटेल मा अथवा योगिर दे आप जो समझे हो तो पांच पाईकी नी बे शरत नू पालन करू जरूरी छे पण एनी कोई हिसा भी असर न थी एटला आपड़े शरत नंबर एक बे त्राण चार आने पांच जो जो इए तो खरेखरतो कुल त्राण शरतों आपड़े हिसा भी चोपडा उपर एनी असर थाई और ए बांटे त्राण शरतों नू पालन हिसा भी वेवारों नोधवा माटे करवानू अवे अगर जो यूतें जो डाणनी शरतो आ पांचेई शरतो नू पालन करती होई तो एने मर्जर केवाई अथवा एने हितो ना जाड़ाउनी नी पद्धती केवाई अकाउंटिंग स्टांडर्ड 14 नी अंदर जो ए मर्जर होई तो एनी हिसा भी नोंध केवी रिते करवाई ए स्पास्ट रिते एनी पद्धती आपनने आपे ली छे पन साथे एपन कयो छे अकाउंटिंग स्टांडर्ड दी अंदर के जो आ प्रकारनू जोडाण 5 पैकी नी कोई एक के एक करता वधारे शरतनों भंग करे तो एने एक्विजीशन केवा यथवा एने समावे स्वरूपनू जोडाण केवाई खरदी स्वरूपनू जोडाण केवाई आने ए संजो गोनी अंदर आ जोडान नी हिसाबी चौपड़ा मां नोध केवी रिते करवी एनी पद्धती जुधी छे बन्ने पद्धती जुदी छे आपड़े जोड़ाण नी कई पद्धती नूँ पालन करवानू ए नक्की करवा माटे आपड़े सौथी पहला नक्की ये करू पड़े क्या जोड़ाण मर्जर स्वरूपनू छे हीतो नी जाड़ावनी ना स्वरूपनू छे अथवा गणीशु अने आपडे हिसावी धोरणी अंदर जे पद्धती आपणे आपवामावी छे थ्वर जु करवामावी छे एनु आपडे जेते प्रक्रियाना आधारे आपडे एनु पालन करीशु अहिए एक बौज महत्वनी नोंद छे आपडे सवय नोंद लेवानी छे ट्रांस्फरी कंपणी विल एक्सेप्ट दिडिबेंचर्स ऑब दिट्रांस्फर आर गंपणी आइधर इन मर्जर और इन एक्विजिशन जो आवु जोडाण मर्जर के हितोनी जाणवनी स्वरुकनु होए अथवा आ जोडान एक्विजिशन अथवा खरदी स्वरुकनु होए कोईपण प्रकारनू के कोईपण स्वरुकनू जोडान होए तो बन्य प्रकारनी अंदर वेचाती कम्पनेना डिबेंचर नामना देवानौ खरित्ती कंपनी देवा तरीके स्विकार करशे एटले मर्जर होई के एक्विजिशन वेचाती कंपनी ये पोताना डिबेंचेर ने परत करवाना नथी वेचाती कंपनी ये पोताना डिबेंचेर नी जवाबदारी अथवा देवानी जवाबदारी खरित्ती कम्पनी ने सौपी देवानी छे खरित्ती कम्पनी जेवू आ जोडाणनी कार्यवाही पूरी थाई के तरत अज most probably on the same day or on the very next day खरित्ती कम्पनी पोताना नवा डिबेंचर भार पाड़ी ने वेचाती कम्पनी ना जे डिबेंचर नो देवा तरीके स्वीकार करयो होई एने परत कर्षे काराणी वुछे के जयारे वेचाती कम्पनी पोतानो समग्र धन्दो बीजी कोई कम्पनी ने वेची दे त्यारे ते कम्पनी पोतानु अस्तित्व गुमावे छे अन्य जो कंपनी ज अस्तित्व मा नहरे तो एना डिबेंचर नूँ पण आप आप अस्तित्व रहतू नथी माटे खरित्ती कंपनी जोडाण नी प्रक्रिया थाई त्यारे तरत अज एज दिवसे अथवायना बिजा दिवसे वेचाती कंपनी ना डिबेंचर होल्डरों ने अवेज मा उताना नवा डिबेंचर आपशे आज ये विगच्छे ए बनने प्रकार ना जोडान नी अंदर सेम रहवानी छे खरिती कंपनी वेचाती कंपनी ना डिबेंचर नो देवा तरीके स्विकार करशे पचिये acquisition होई के merger होई अगर नी विगचे the transferee company immediately will issue its new debentures to redeem the debentures accepted of the transferer company आगर जयुँँ ते वेचाती कम्पनी ना debenture ने परत करवा माटे खरिती कम्पनी जोडान नी प्रक्रिया पुर्वी थाई के तरत अज पोता ना नवा debenture अवेज मा आपशे पण आम करवाना कारणे मानो के वेचाती कम्पनी ना debenture नी बाकी छे 5 लाख रुपिया नी खरिती कम्पनी 5 लाख रुपिया ना वेचाती कम्पनी ना debenture नो स्विकार करे छे पण अईयाउं गणतरी आपने बतावुँ छु पांच लाख रुपिया ना debenture नो देवा तरीके स्विकार करे छे वेचाती कम्पने डिबेंचर नो अवेज नी अंदर जे आपफा मा आवेज मां खरिती कम्पनी अवेज मां पोता ना नवा debenture आपे छे आ debenture मानो के पांच लाख ने पच्चास जार रुपिया ना आपे छे आपने थाई क्या हू के विरते बने तो वेचाती कम्पनी ना debenture पर नो व्याद नो दर जुदो होई अने खरिती कम्पनी जे नवा debenture आवेज मां आपे छे येनो व्याज नो दर जुदो होई आम थवाना कारणे डिबेंचर होल्डरों ने व्याजमा नुक्सान न थाई ते माटे आरकम डिबेंचर नी किम्मत ना स्वरुपनी अंदर एज़ेस करवामा आवे छे क्यारेक ओची पणो इशके क्यारेक वधारे पणो इशके आपड़े बंदे उधारन जो इशकी है पांच लाख रुपिया ना डिबेंचर नो स्विकार करयो पण अवेजमा पांच लाख ने पचास जार रुपिया ना डिबेंचर आपया आम करवाना कारणे खरीति कम्पनी ने पांच लाख रुपिया नो देवु चुकावा माटे साड़ा पांच लाख रुपिया ना डिबेंचर आपवा पड़या अथवा खरीति कम्पनी ने पचास जार रुपिया नो नुकसान थयू आम असर केवाई कारण के एबडे जे डिबेंचर नो स्विकार करयो ये पांच लाख ना डिबेंचर नो स्विकार करयो छे देवानो एमने अवेज माँ साड़ा पांच लाख रुपिया ना नवा डिबेंचर चुकवे छे आम खरीति कम्पनी ने वेचाति कम्पनी ना डिबेंचर परत करवाना कारणे के अवेज मा नवा डिबेंचर आपवा ना कारणे पच्छास ज़़ार रूपिया नुँ नुखसांत आई जे आनाती बिजू अुदारन लेइ कि मानों के पांच लाक रूपिया ना डिबेंचर नो स्विकार करयो पन सामें अवेज मां साड़ा चार लाख रूपिया ना डिबेंचर आपे छे तो आपने तरत ख्याल आवी गयो कि आम करवाना कारणे खरिती कंपनी ने पच्चास जार रूपिया नो नफो थशे अतवा फाइदो थशे कानके डिबेंचर स्विकार्या चे 5 लाख न अवेज आपे छे 4 लाख नो अईया महत वनुए छे कि जो आम मर्जर होई तो आ नफा के नुक्साननी असर काया एकाउंट मा थाई अने जो एक्विजिसन होई तो एनी नफा के नुक्साननी असर क्या थाई आज बाबत आपणा महते बूझ समझवानी जरूरी छे जो खरित्ती कंपनी ने वेचाती कंपनीना डिबेंचर परत करवाना कारणे नुक्सान थाई अने आ मर्जर स्वरूपनू जोडान होई मर्जर स्वरूपनू जोडान होई तो खोड थाई होई तो सामान्य अनामत खाते उधार थाई अने जो नफो थाई होई अईया जो ये छे ते प्रमाणे नफो थाई होई तो ए रकम सामान्य अनामत खाते जमा थाई तो आपने तो याद राखवानू बहुँ सरण बनी गयू मर्जर नी अंदर अत्वा हीतो नी जाड़ावनी स्वरूप नी अंदर खरिती कम्पनी ने वेचाती कम्पनी ना डिबेंचर परत करवा ना कारणे कि अवेज मां पोताना नवा डिबेंचर आपवाना कारणे जो नुकसान थाई तो सामान्य अनामत खाते उधार थाई अने जो नफो थाई तो सामान्य अनामत खाते जमा थाई टूंक मां मर्जर मां डिबेंचर परत करवाना कारणे नफो थाई के नुक्सान थाई ए बन्यनी असर सामानय अनामत खाते करवामा आउशे आपणे एपण जोई अवे के जो एक्विजीशन स्वरुपनू जोडान होई तो आ नुक्सान के नफानी असर क्या थाई तो आपने एपन जोईए कि जो आ एक्विजीचन स्वरूप होई अथवा आ खर्दी स्वरूपनू जोडान होई अने नुक्सान थतू ओई खर्दी कम्पनी ने तो ए रकम पागडी खाते उधार थशे पाण जो